हेलो फ्रेंड्स आज हम जो डिजाइन बनाने वाले हैं इससे आप अपने ब्लाउस टॉप कुर्ती गाउन और किसी भी ड्रेस में बना सकते हैं तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा चलिए स्टार्ट करते हैं यहां हमने फैब्रिक लिया है कॉटन फैब्रिक लिया है हमने 80 cm और यह नेट फैब्रिक लिया है इसे हमने लिया है 1 मीटर सबसे पहले हमें cotton fabric की cutting करना है यहाँ हमने fabric को 4 fold में रखा हुआ है और close वाले side से marking किये यह design मैं एक top में बना रही हूँ इसलिए मैंने इसकी लंबाई जादा लिए अगर आप plouse में बनाएंगे तो उसकी लंबाई कम लीजिएगा अपने according यहाँ से हमने चौड़ाई लिए 10.5 इंच क्योंकि है हमारा 34 इंच का size है तो इसका fourth part plus 2 इंच लिया है हमने length लिए 21 इंच solder है इसका 6 इंच और इसके armhole है 6.5 इंच यहाँ से हमने armhole की गोलाई आगे के लिए 1 इंच और पीछे के लिए 1.5 इंच दिये अब इसको cut कर लेना है इस तरह से आगे और पीछे वाले part की cutting होने की बाद इसको एक साथ रखना है हमें यहाँ एक side हमें 3.5 इंच का निशान लगाना है और यहाँ से solder भी 3.5 इंच लेना है और इस तरह से गोलाई दे देना है और इसको cut कर लेना है यहाँ पर हमें इस तरह है की तिर्ची पट्टी लेना है फैब्रिक से और इसको armhole पर joint करना है और इसके solder भी attach कर लेना है दोनों side यहाँ पर हमें armhole पर जोड़ना है यह पट्टी को और अंदर की तरफ fold कर देना है इस तरह से हमने armhole पर पट्टी लगा की भी लेकर टोटल हमारी 26 inch हो जाएगी और यहाँ से हम 6 inch और इसमें बढ़ा लेंगे तो टोटल हमारा 32 inch होगा अब हमें यहाँ पर net fabric लेना है यह इस तरह से net fabric को भी हमने 4 fold में रखा हुआ है तो यहाँ इसे close वाले side से में गुलाई देना है 8 inch की तो इस तरह से tape को गुलाई में रखना है और 8 inch का mark कर लेना है और यहाँ से 14 inch के mark कर लेना है गुलाई में ही और यह दोनों गुलाई को कट कर देना है तो यहाँ इस तरह से हमारा यह circle कट हो गया है अब ये circle को यहां एक तरव से पकड़ते हुए इस तरह से ये neck पे join कर देना है दोनों side यहां हमने neck पे net को join कर लिया है अब इसमें हमें एक तिरशी पट्टी लेना है और पूरे neck पर net की जो गोलाई है उससे मिलाते हुए पट्टी को हम अंदर की तरफ से लगा के बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे यहां नेक पे पट्टी लगा लेने के बाद हमें इस तरह की फैब्रिक की पट्टी चाहिए जिसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे इस तरह से चप्टी पट्टी सिल लेना है हमें और इसको हम यहां solder पर attach करेंगे जहां पर यह हमारा fabric end हो रहा है cotton वाला यहीं पर हम इसको joint करेंगे और सिलने के बाद पूरी पट्टी हमारे 6 इंच की होना चाहिए यानि कि 3 इंच आगे की तरफ और 3 इंच पीछे की तरफ रहना चाहिए टोटल 6 इंच की बचना चाहिए य यहां हमने दूसरे solder पर पट्टी लगा ली है और अब इसमें हमें अंदर वाले fabric में fitting दे देना है अंदर की तरफ से और यह जो हमारा net fabric है इस पर पीको कर लेंगे साथ ही यहां नीचे के edges को fold कर लेना है round में और यह design complete हो जाएगी friends अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है